Hello Friends, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि Morphe Richard Microwave को आपको कैसे यूज करना है तो इस वीडियो के अंदर में आपको सारा डिटेल में बताऊंगी इसके functions को कैसे आपको operate करना है इस microwave को इसके functions को अगर आपको select करके अगर चलाना है ये कुछ भी पकाना है तो आपको इस microwave, specially Morphe Richard के microwave को आपको कैसे use करना है कौन से keypads को आपको press करना है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं शुरू करने से पहले Friends, आप मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करें क्योंकि मैंने Morphe Richard Microwave से related बहुत सारे वीडियो डाले हुए है आप चाहें तो मेरे playlist पर जाके देख सकते हैं नॉर्मल कोई दूसरे company का भी microwave आपके घर पे है तो भी मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही useful रहेगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा चीज हमें ज़रूरत पढ़ती है प्री हीट की तो प्री हीट का बारे में पहले आपको मैं यह clear कर दूँ कि प्री हीट होता है गरम करते हैं तो वही सेम कॉंसेप्ट इस माइक्रोवेब के साथ है माइक्रोवेब अगर रखा हुआ रहता है तो ठंडा पूरा हो जाता है तो आप उसमें टाइमर लगा के तुरंथी अगर कुछ भी कुक करेंगे तो इतना अच्छा रिजल्ट नहीं देगा तो इसलिए कह परहिट करते हैं दो तरीके से अरब को थोड़ी देर के लिए परःट करना हैं कुछ भी मतलब 10 मिनाट के लिए आपको पकाना है तो अब सिंपल स्वाइन लगाです कि मैंने यहां पे 10 मिनट लगादिया धी और चार्ट तौन्शीचिध से लिए तो थोड़ी देर के लिए करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं मतलब टाइमिंग लगा के भी यहां से कर सकते हैं दूसरा यहां से क्विक स्टार्ट है यहां पर आप इसको जितना प्रेस करेंगे 30-30 सेकंड से इनक्रीज होता जाएगा जैसे मानिया तीन मिनट लगा कि मैं मशीन को पहले थोड़ा सा गरम कर ले तो पहला तो यह मैठड है चोटे टाइम के लिए करना है छोटी चीज़े पकाने जा रहे हैं, तो करना है शोट Red Serpies है तो उसके लिए करना है तो आप इस तरीके से प्रीहिट अपने माइक्रोवेफ को कर सकते हैं दूसरा जो तरीका है वह थोड़ा टाइम लेता है वो हिट उसके लिए आपको क्या करना है यह करते हैं हमें चीजे लिए 17 टीमनेंट करना है तो आपको करना है तो का अद Metro करणा है चैनल प्रिच्ष कर लिए उसके बाद आपको जिस ही टेमप्रेचर करनां प्रीहेट में कोई फिक्सटेम्परेचर नहीं थी जैसे आपने रेसिपी जबा बनाते हैं तो आपने देखा होगा कि पहले 200 डिग्री सेंटीग्राइट पर प्रीहेट करना है 180 कुछ प्रीहेट करना है तो यहां पर सारी अगर आप 110 कर रहें सबसे लोज तो इसमें आप 10-15 मिनट के लिए प्रीट कर सकते हैं मतलब जितना कम टेंपरेचर लेंगे टाइम अपका ज्यादा लगेगा जितना ज्यादा टेंपरेचर लेंगे टाइम कम लगेगा ठीक है तो चलिए मैं आपको बता दे रही हूं कि टें कर दिएशों के लिए का कर सके लिए को करते हैं तो ना करते हैं लौंगा रेशिपीज के लिए तो उसके MOS हम इस तरह का preheats करते हैं लेकिन यहां पहर थर्टी मिनट्ट का टाइम दे रहा है तो यहां पूरा थर्टी मिनट्स प्री हिट के लिए नहीं लेता है यह मतलब लेता है का कि त्यस guerre dai मिनट्स के अराउंड ही लेता है जैसे यह ड्रव 5 फिर इह का होते हो तो मैं बहुते हैं तो यह हो गया प्री हिट के बारे में अगर आपको खव गया है तो अची बात शुम कशीली और पर हो गया है तो सुदुंध असबहरे हैं मैं इसकी ङुट An?" वे डिवाइट है अलग है कुछ भी छोटी मोटी चीजे चीजह स्नाक स्टैक बनाना यहां राइस क्र सकते हैं कुछ लॉंग मतलब थोड़ा लंबा टाइम का कुकिंग करना है मेन कोर्स करना तो इसमें कर सकते हैं चाइनिस फूड्स अगर आपको फास्ट फूड करना है तो आप इसमें कर सकते हैं तो यह सारी चीजे हैं जो कि आप छे पार्ट्स में डिवाइड है तो इसको आपको कैस तो कुक्त तो डाहिace करना है तो यहां पर इसमें जो लिख धुश्त मेन्म घंडेता है तो सभी क्लिक करना है अब तो जैसे कि आपको दिखा डिरूयारी यहां पर वह खानी ओडे 7krit जैसे आपको कुछ भी बनाना है जैसे आपको यहां पर बर्गर बनाना है तो यहां पर कोड दिया हुआ है BS 31 आपको स्टार्ट करना है और कैसे कैसे करना है कितना टाइम मतलब है अटो कुछ भी सेटिंग नहीं करना है यहां पर बस एक code दे दिया है हमें बस हो select करके यहां से start कर देना है तो suppose यहां पर B S 31 दिया है तो इसको आप कैसे करेंगे तो B और S का मतलब होता है breakfast and snacks तो हम इसको press कर देंगे अब वहां पर 31 दिया है तो यहां B S 01 है इसी को हमें लगातार press करते रहना है यहां पर increase होता ज 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 तो यह हो गया तो मतलब हमने बर्गर अगर को करना है अंदर तो B S 31 मैंने select कर दिया है इसके बाद हमें क्या करना है वेट and clock को press करना है यहां पर यह बर्गर के according अपने आप टाइम ले लेगा और उसके बाद हम यहां से start कर देना है तो जैसी complete होगा आपका burger बनके ready हो जाएगा तो आपको जो भी autocook का जो code दिया है उसे आपको कैसे operate करना है तो वो मैंने आपको बता दिया है इसमें से जो भी आपको code दिया होगा उसके starting का यह letter alphabet letter देगा उसके बाद one two numbering देगा तो जितनी बार भी numbering वो लिखा हो उतनी बा weight वो देखता है कि कितना kg तक का उसमें ingredients है तो उसके हिसाब से वो time को set करता है जैसे मैंने अभी कुछ भी नहीं डाला तो यहां पर सिव एक मिनट का time लिया था अगर मैं इसमें रियल में burger डालती तो हो सकता हो पांच मिनट तीन मिनट का time यह लेता तो यहां से code आपको select क clock को प्रेस करना है then start करके आपको यहां पर रन करवा देना है microwave को यह सेकेंड चीज मैंने आपको बता दी तो इन सब को आपको कैसे पहचानना है तो वह मैं आपको clear कर दे रहे हूं breakfast next के लिए B S लिखा होगा कडीज का जहां पर भी होगा मां C लिखा होगा M C लिखा होगा मां C लिखा होगा क्उनिदेल को परेस करना है d e लिखा होगा तो dessert k को प्रेस करना है Accompassings लिखा है, तो इसका मतलब यहाँ पे A और C लिखा होगा तो इसमें, Accompaniments में होता है क्या है कि इसमें जैसे jam बनाना होता है, picles बनाना होता है कुछ भी छोटी मोटी चीज़े, pulp, mango pulp बनाना होता है तो क्या होता है कि fruits plus थोड़ा से liquid वाली चीज़े बनानी होती है तो आपको इसे select करना है specials के लिए SP लिखा होगा तो जो भी आपके autocook menu में जो भी code लिखा होगा इन 7 में से वो आपको select करके जितने times number होगा उतने time प्रेस करके weight and clock को press करना है then यहां पर start कर देना है यहां पर जो भी यह temperature दिया हुआ है तो वह हम use करते हैं convection और ग्रील के लिए और अगर आपको normal microwave cooking करना है तो उसके लिए यहां पर power level को प्रेस की हूँ तो यहां पर 100% का power दिखा रहा है सपोज मैं यहां पर एक बार कर दे रही तो कम होता जा रहा है तो अगर आपको microwave में अगर cook करना है और आपको थोड़ा सा temperature power कम करके आपको cook करना है तो यहां से आपको control कर सकते हैं ठीक है आप देख सकते हैं ग्रील माइक्रो ग्रील ग्रील कन्वेक्शन और माइक्रो प्लस कन्वेक्शन तो यह जो फीचर दिया यह सिफ मॉर्फी रिचर्ड में दिया रहता है यह मेरा जो माइक्रो वीव है वो मैं आपको दिखा दे रही हूं MW 25CG 25 kg का यह मॉर्फी रिचर्ड का माइक्रो वेव अवन है तो यहां पर इसमें यह बहुत अच्छा एक फीचर दिया रहता है कि इसमें कॉंबिनेशन करके यहां पर मोट्स दिये हुए हैं जिसे कि हम कुकिंग जो भी करें बहुत अच्छा से पॉफेक्टली करें तो सबसे पहले समझना यह है कि ग्रील क्या होता है कन्वेक्शन क्या होता है माइक्रो वेव क्या होता है तो जब हम नॉर्मली कोई भी जैसे हम नॉर्मली ऐसे स्टार्ट कर देते हैं और यह माइक्रो स्टार्ट हो जाता है तो इसका मतलब होता है कि यह माइक्रो मोड में होता है क्या है कि यह किसी भी चीज को अंदर से पकाता है अगर हम पानी भी रखते हैं तो पानी को पुरा उबाल देता है कोई भी चीज हम तो ग्रील का काम होता है सेकना कोई हम थोड़े छोटे-छोटे पीसीज हैं पतले-पतले स्लाइस हैं जैसे मीट का है यँफी चैलीड है जो भी हम पनी टिका बनाते हैं तो वो सारी चीजए अगर आपको सेकनी है सिर्फ तो उसके लिए आपको ग्रील स्लैक्ट करना है ग्री में फैलाता है जैसे कि हम केक बेक करते हैं तो इसमें हमें थोड़ी सी हीट चाहिए होती है जैसे हम कूकर पे या कड़ाई में बनाते हैं तो नीचे तो उसी तरीके से अगर हमें केक करना है थोड़ी-थोड़ी हमें हीट चाहिए तो उसके लिए हम कन्वेक्शन मोड को हम यूज करते हैं कन्वेक्शन में होता है कि जो अंदर की गरम हवाइं है वो चार और फैला के माइक्रोवेव को गरम करता है हम हवाव के फ़िए माइक्रो वेव को गरम करता है जो भी हम अंदर रखेते हैं उसको पकाने के कोशिश होता है तो यह तीनों चीज़स आपको क्लियर हो गया हुए कि ग्रील क्या होता है, और कन्वेक्शन क्या होता है अब यहाँ पे combinations है तो इन combinations को आपको कैसे use करना है वो मैं आपको बता देती हूँ तो यहाँ पे grill simple दिया हुआ है तो अगर आपको किसी भी चीज़ को सेखना है सिर्फ तो उसके लिए आप grill select करके temperature select करके timing select करके आप यहाँ से start कर सकते हैं सेकेंड आते हैं यहाँ पे micro plus grill दिया है मतलब हमें किसी चीज़ को अंदर से भी पकाना है और उपर से भी सेखना है तो उसके लिए हम micro plus grill का use करेंगे जैसे पनी टिक कामें बनाना है तो पनी टिक्क में जो हम अंदर सेखना के उसको सौफ्ट भी करना है पनीर को और सेखना भी है तो प Magic ucl predict करना है pro और उसमें गार्ट करने दो कॉंबिनिशन दिया है एक बार प्रेस करने पे वह अलग प्रेश करने प्रेस करने अगर मैं एक बार प्रेस करती हूं इसको पर हटाए अगर मैं पर प्रेस करती छिए वन आगerkर मासिया करने का मतलब है कि जो माइक्रो जो मोड है ओट कोड सेँटी परसम प convince के अगर मैं सी को दो बार क्रेस कर दे तो इसमें ग्रील और माइक्रो लिखके आ गया है तो दो बर प्रेस करने का मतलब कि अब इसमें अंदर से पकाएगा ज्यादा और सेकेगा कम मतलब माइक्रो मोड हो जाएगा इसमें 55% और फंक्षन इसमें हो जाएगा 45% तो यह सारी चीजें इस मैन्नियू जो आपको मिलती है इन सब में भी लिखा हुआ रहता है तो आप यहां से भी देखके अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं तो यह मैने आपको बता दिया एक बर प्रेस करेंगे तो वह पहला कॉंबिनेशन हो जाएगा जिसमें माइक्रो कम ग्रील जादा रहेगा दो बार इसको प्रेस करें लोगे Take care Pl yellow पे तो क्या होता है कि हमिए यह हम यूज करते हैं को जैसे हम नि certaines क sis पर में दुचाना दो यह कम हो्ती है और से हमें और आप ही होते हैं तो के लिए हम घ्रील और कर्मेक्षन मोंड का यूज करते हैं तो जयसे हम केख बेक करना है तो आप यूजा यूज preheat के लिए हमें temperature set करना है तो हम इसका use करते हैं grill plus convection करते हैं जिस भी temperature में आपको यहाँ पे चाहिए वो select करना है उसके बाद start click कर देना है तो preheat start हो जाएगा grill convection mode में आपको कोई भी चीज बहुत crispy करनी है quickly करनी है और evenly पकाना है तो उसके लिए आप grill plus convection mode का use कर सकते है तो इसको आपको कैसे use करना है इसमें सिप एक ही mode है यहाँ पे मैंने grill convection प्रेस कर दिया है अब यहाँ पे मुझे temperature चाहिए तो मैं 5 number को प्रेस करूँगी तो 150 degree centigrade आ जाएगा 0 number को प्रेस करूँगी यहाँ पे 5 minutes यहाँ पे मैंने प्रेस कर दिया अब यहाँ से मैं स्टार्ट करूँगी तो grill और convection mode का यहाँ पे function स्टार्ट हो गया इसमें आपको ध्यान यह देना है कि अगर सपोज मैं यहाँ grill और convection mode को मैंने यहाँ प्रेस कर दिया temperature सपोज यहाँ इस बर मैं 180 ले लेती हूँ 8 number प्रेस किया है अब यहाँ से आपने direct अगर start को क्लिक कर दिया तो वो preheat लेगा और temperature के बाद अगर आपने timing सेट करके start किया तो वो grill और convection mode का function ले लेगा तो यह आपको ध्यान देना है अब next आते हैं यहाँ पे micro plus convection mode पे तो यह जो feature है अगर आप चाहते हैं कि microwave mode पे भी आपको पकाना है और थोड़ा बहुत heat भी चारो तरफ रहे तो आपको इसके लिए यहाँ पे प्रेस करना है इसमें आपको लेकिन एक चीज का ध्यान देना है कि जो micro plus convection mode है इसमें सिफ चार ही temperature पे आपको कर सकते हैं जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ 110 degree centigrade इसको फिर से प्रेस करेंगे तो 140 आ जाएगा फिर से प्रेस करेंगे तो 170 आ जाएगा फिर से प्रेस करेंगे तो 200 मतलब यही सिफ चार temperature है इसमें आपको जिस भी temperature पे आपको करना है उतने times आप जब प्रेस करेंगे लगातार तो वो temperature चेंज होता रहेगा और आप देखे मैं इसके बाद प्रेस करूंगे तो फिर से 110 आ गया तो आपको जो भी temperature माइक्रो कन्वेक्शन के लिए चाहिए तो यहां पे आप प्रेस लगातार करते हुए यहां पे स्लेक्ट कर सकते हैं सपोज मुझे इन सब के अलावा कोई और temperature चाहिए जैसे 110 के बाद 140 आ रहा है तो मुझे 120 चाहिए तो मैं एक बार देखती हूं चेक करके होता है कि नहीं 110 है मुझे सपोज 120 यहां पे नहीं हो रहा है यहां पे डारेक्ट यहां पे टाइम ले रहा है तो इस तरीके से temperature अगर आपको इसमें set करना है तो आपको इसी को प्रेस करना पड़ेगा तो इसको आपको कैसे यूज करना है माइक्रो कन्वेक्शन मैंने यहां प्रेस कर दिया सपोज मुझे 140 चाहिए तो मैंने इसको दुबारा से प्रेस कर दिया तो यहां पे आगया 140 temperature यहां पे आई गया है मुझे यहां पांच मिनट के लिए कुप करना इसमें प्रेस के बारे में समझ में आ गया मैं यह भी थोड़ा थोड़ा आपको बता देती हूं शौट में कि वेट डिफॉस्ट होता है कि जैसे हम फोई भी फ्रोजन आइटम्स फ्रीजर में रखते है तो उसमें बरफ जमी रहती है तो उसे हमें तुरंत अटा के पकाना है तो आप माइक्रोवेव को ओपन करके उसके अंदर प्लेस करके यहां से यह प्रेस करेंगे उसके बाद आपको वेट अंड क्लॉप को प्रेस करना है जिसे की माइक्रोवेव देख सके कि कि इतना उसका वेट है जो आपने रखा है तो मैं यहां पे प्रेस कर दूंगे और से स्टार्ट कर दूँगी तो यहां पर टाइम ले लेगा और जो भी बरफ है वह छे मिनट पर पिगला के आपको जो भी आपका समान है हुआ आपको दे देगा तो वे डिफॉस्ट का ये फाइदा है हमें पानी में रखके जैसे अम बरफ को पिगलाते हैं जैसे हम मतर निका केक के महतं होती में बरहां काणू मोस कररेंगे । मघों कूछ कर थे लाक लाया है। दो क्या में पानी करना है तो कोल समय बताद दो क्या स्काती है कि बातन यहां, कप में कटोरी में थोड़ा सा पानी लेंगे उसमें एक नीबू चाहा हाफ नीबू का जूस डालके पानी में मिला देंगे मतला लैमन जूस विदाउट सॉल्ट आपको बनाके इसके अंदर प्लेस करके रखना है और उसके बाद फिर डियोड्राइस को सेलेक्ट करके फिर स् स्टार्ट का पताई आपको स्टार्ट का पताई है इसके लावा आपको कोई और भी अगर इंफर्मिशन चाहिए माइक्रोवेव से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करें मैं आपको तुरंथ वीडियो बनाके इसको अपलोड कर दूंग आप वहां से देख सकते हैं